welcome to class oxide. इस वीडियो में देखेंगे CBSE class 9 civics chapter 2 constitutional design से पार्ट 4। आप देखोगे कि आपके बुक में चैप्टर कुछ इस तरीके से डिवाइड किया है, तो ये जो लास्ट पॉइंट है guiding values to the Indian constitution, इस टॉपिक को हम लोग करेंगे इस lecture में। देखो बेसिकली इस वीडियो में, इस lecture में हम लोग करने क्या वाले हैं, हम लोग सिंपली एक चीज समझने का ट्राई करेंगे, वो है फिलोसफी ऑफ our Constitution. हमारे Constitution का फिलोसफी क्या है, हम लोग ये समझने का ट्राई करेंगे। और Constitution का फिलोसफी अगर आपको समझना है, पहले तो लाइक फिलोसफी मतलब क्या, फिलोसफी मतलब कि हमारा Constitution जो है ये चाहता क्या है। हम लोगों ने जो ये Constitution बनाया है, हमारे जो constitution makers जो है उन्होंने जो Constitution बनाया है उसमें वो लोग क्या देखते थे, क्यों ऐसा Constitution बनाया, वो लोग क्या चाहते थे Constitution बना करके हमारे कंट्री को किस लेवल पे लेके जाना चाहते थे। तो बेसिकली इन सब और भी Constitution में क्या है, क्यों है, इन सब के बारे में Constitution का फिलोसफी जो है वो डिस्कस करता है। तो Constitution का अगर फिलोसफी समझना है तो दो तरीका है। एक, Constitution बनाने वाले जो हमारे लीडर्स जो थे, ऐसे लीडर्स जिन्होंने freedom struggle में पार्टिसिपेशन किया, जिनका व्यू Constitution में प्रेजेंट है, उनके व्यूज को रीड करो। हमारे जो लीडर्स जो है उनका अगर आप बातों को सुनोगे, उनके व्यूज को रीड करोगे तो आपको पता चलेगा कि हमारा Constitution का फिलोसफी क्या है। या फिर दूसरा तरीका है कि हमारे Constitution के एक पार्ट में, हमारे Constitution के स्टार्टिंग में ही एक पार्ट है, एक पार्ट है, और इस पार्ट में हमारा Constitution का क्या फिलोसफी है ये लिखा गया है। उस पार्ट को हम लोग बोलते हैं preamble. उस पार्ट को हम लोग बोलते हैं preamble. तो हमारे Constitution के preamble को अगर आप स्टडी करते हो तो भी हमारा Constitution का फिलोसफी आपको पता चलेगा। तो दो मेथड है, हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले पहला मेथड, हम लोग अलग-अलग लीडर्स की व्यू को एक बार थोड़ा सा समझते हैं, देखते हैं। जो पहला मेथड है उसी के अंदर ये टॉपिक आता है, the dream and the promises. अब यहां जैसे हम लोग बात करते हैं एक अलग-अलग लीडर्स के व्यूज का, उसमें से हम लोग सबसे पहले बात करते हैं महात्मा गांधी जी के बारे में। आपको याद रखना चाहिए कि जब Constitution बनाने का प्रोसेस चल रहा था तो जिस प्लेस में हो रहा था, क्या बोला उन, क्या बोला गया उन प्लेस को, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली। इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में महात्मा गांधी जी मेंबर नहीं थे। महात्मा गांधी जी इस कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में मेंबर नहीं थे।
लेकिन महात्मा गांधी जी की जो आइडिया है उसको वहां जो बाकी दूसरे मेंबर जो लोग हैं उन लोगों ने एक्सेप्ट किया और उसको Constitution में ऐड किया। महात्मा गांधी अपना खुद का व्यू बताने के लिए वहां नहीं थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, लेकिन बहुत सारे लीडर्स जो महात्मा गांधी जी के व्यू को सपोर्ट करते थे, उन्होंने महात्मा गांधी के उन विचारों को, उन व्यूज को वहां कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में रखा और उसको Constitution का पार्ट बनाया। तो आज भी हमारा Constitution अगर आप रीड करोगे तो बहुत सारे प्रोविजंस जो है वो महात्मा गांधी का व्यू से आता है, ठीक है। तो जैसे महात्मा गांधी जी क्या चाहते थे, ये बाकी जो लीडर्स जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बैठे थे उनको कैसे पता कि उनका व्यू क्या है? तो इंडिपेंडेंस से कहीं पहले महात्मा गांधी जी लगातार इस बारे में बात करते थे, लिखते थे कि फ्यूचर का इंडिपेंडेंट इंडिया का Constitution कैसा होना चाहिए। ये लगातार वो लिखते थे, बताते थे। जैसे एक मैगजीन था यंग इंडिया, उन्हों उसमें उन्होंने कुछ मेंशन किया कि Constitution of India कैसी होनी चाहिए। जैसे उसमें कुछ टॉपिक्स पे बात किया था उन्होंने, जैसे कि पुअर का वॉइस, जो गरीब है, जो सोसाइटी में जो थोड़े से पीछे रह गए हैं, उनको वॉइस मिले ताकि वो लोग भी इक्वली सामने आकर के अपनी बातें को रख सके। और वो जैसे बताते हैं, वो कैसा Constitution चाहते थे कि एक ऐसा Constitution जहां पे सोसाइटी के हर कोई हार्मनी के साथ में पीसफुल तरीके से एक दूसरे के साथ रह सके, सोसाइटी में अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस ना हो, कंट्री में जो इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स है, ड्रग्स है, ये सब यूज ना किए जाए, एंड वुमेन्स को भी वही राइट दिया जाए जो कि मेंस का। और भी बहुत सारे हैं। तो ये सब थे व्यू किसके? महात्मा गांधी जी के। और इन सब चीजों को ऐड किया गया हमारे Constitution में। हमारा Constitution में ये सारी बातें प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये तो महात्मा गांधी जी का व्यू, तो यानी कि महात्मा गांधी जी का व्यू को अगर आप स्टडी करो तो क्योंकि ये व्यू Constitution में प्रेजेंट है तो आपको Constitution का जो फिलोसफी है, व्यू है, वो भी आपको पता चल रहा है। सिर्फ इनका नहीं, अगर कुछ और दूसरे लीडर्स की बात करें, जैसे डॉक्टर अंबेडकर साहब, हमारे Constitution बनाने का प्रोसेस में डॉक्टर अंबेडकर साहब ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। वो चेयरमैन थे ड्राफ्टिंग कमेटी के। बहुत सारी बातों पे डॉक्टर अंबेडकर एंड महात्मा गांधी जी का जो थॉट है, तो व्यू है, वो मैच नहीं करता था। इसीलिए इवन बहुत बार वो क्रिटिसाइज भी करते थे महात्मा गांधी जी को। देखो, खूबसूरती ये बात है कि हमारे जो लीडर्स जो थे ना पहले, वो बहुत मैच्योर थे। ऑल्दो उनके बीच बहुत सारा व्यू को लेकर के, ओपिनियन को लेकर डिफरेंसेस था, लेकिन फिर भी साथ में मिलकर काम करते थे। तो वैसे ही अंबेडकर जी महात्मा गांधी के व्यू का बहुत सारा चीजों का क्रिटिसाइज करते थे, लेकिन वो उनको इक्वली रिस्पेक्ट भी करते थे। और ये दोनों साइड से था।
अंबेडकर जी का कहना था कि देखो Constitution बनने से हमारे कंट्री में जितने भी लोग हैं, कोई भी रिलीजन के हो, जेंडर के हो, रेस के हो, रीजन के हो, कोई भी उनकी लैंग्वेज हो, सभी इक्वल हो जाएंगे। मतलब पॉलिटिकल इक्वालिटी तो चलो आ गई, अच्छी बात है Constitution के थ्रू, लेकिन अगर बात करें इकोनॉमिक इक्वालिटी की, क्या सभी को इक्वल लेवल पे थे इकोनॉमिक लेवल पे? किसी के पास बहुत सारा पैसा था, किसी के पास में खाने को पैसा नहीं था, तो क्या बराबर लेवल पे है? हमारे कंट्री में बहुत सारे लोग बहुत सारा सुपर रिच है, रहने के लिए दस घर है, और कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग रास्ते पे सोते हैं। मतलब इकोनॉमिक इक्वालिटी नहीं है इवन आज भी। सोशल इक्वालिटी भी बहुत जगह पे प्रॉब्लम हमें देखने को मिलता है। बहुत सारी जगहों पे सोसाइटी में बहुत सारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी को बहुत सारा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है। तो अंबेडकर जी का कहना यह था कि देखो पॉलिटिकल इक्वालिटी तो आ गई, लेकिन जो इकोनॉमिक एंड सोशल इक्वालिटी है इसके लिए हमें और वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि बिना इकोनॉमिक एंड सोशल इक्वालिटी का सिर्फ अगर पॉलिटिकल इक्वालिटी रहेगा तो उससे बहुत फायदा नहीं हो पाएगा। हमें चाहिए political equality, social equality, economic equality, तभी जाके कंट्री सही मायने में इंडिपेंडेंट हो पाएगा। और ये बात तो आज भी हम लोग बोलते हैं। अगर आप तो ये भी एक व्यू दिखा रहा है ना, देखो अंबेडकर साहब जो है एक अपना व्यू दे रहे हैं, और ये व्यू आपको नजर आएगा हमारे Constitution में। हमारा Constitution इस बारे में बात करता है कि इकोनॉमिक इक्वालिटी लाई जाए, ठीक है, पॉलिटिकल इक्वालिटी, सोशल इक्वालिटी की बात करती है हमारी Constitution. और दूसरे लीडर्स जैसे आ, आप अगर नेहरू जी का बात सुनो, अगर उनके व्यूज को देखो, उन्होंने जो स्पीच दिया 15 अगस्त 1947 के रात के मिडनाइट में जो वो उन्होंने अपना स्पीच दिया, फेमस स्पीच, उस स्पीच में भी उन लोगों ने उन्होंने क्या बात किया, पोवर्टी को खत्म करने का, गरीबी खत्म करने का, इनइक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी इसको खत्म करने का। और ये सभी बातें, ये जो भी लीडर जो भी बात कर रहा है, चाहे महात्मा गांधी हो, चाहे नेहरू जी हो, चाहे अंबेडकर जी हो, या और भी बहुत सारे लीडर्स, ये सब आपको Constitution में देखने को मिलेगा, ये सभी बातें। यानी कि हमारा Constitution में क्या है, हमारा Constitution अपने आप को किस तरफ एम करता है, तो इकोनॉमिक इक्वालिटी लाने में एम करता है, पोवर्टी दूर करने को एम करता है। तो ये सभी बातें हमें हमारे लीडर्स के जो व्यूज को रीड करते हैं हमें पता चलता है। तो इस तरीके से Constitution की जो फिलॉसफी है वो लीडर्स के व्यू को रीड करके पता चलता है। ये तो पहला तरीका था। दूसरा तरीका क्या था? तो फिलॉसफी ऑफ Constitution जानने का दूसरा तरीका क्या था, आप Constitution के preamble को रीड करो। जैसे मैंने बताया कि Constitution के स्टार्टिंग में एक पार्ट है जिसको बोलते हैं preamble. तो हमारी जो Constitution है, हमारा जो Constitution जो है, इसमें जो वैल्यूज प्रेजेंट है, ये वैल्यूज freedom struggle से आया है। लोगों ने बहुत लंबी लड़ाई लड़ी है, स्ट्रगल किया है, तब जाकर के इंडिपेंडेंस मिला, और वो जो उनका एक्सपीरियंस है वो हमारे Constitution में झलकता है, दिखाई देता है।
अगर आप preamble रीड करोगे ना तो स्टार्टिंग में एक शॉर्ट स्टेटमेंट है, है ना, एक पेज में छोटी सी एक स्टेटमेंट है, मैं आपको दिखाऊंगा जो एग्जैक्ट preamble जो है हमारी Indian Constitution में उसमें क्या लिखा गया है मैं आपको दिखाऊंगा। ये preamble रखने का आइडिया Constitution के स्टार्टिंग में कहां से आया? अमेरिका से आया। अमेरिका के Constitution को अगर आप देखोगे तो उनके स्टार्टिंग में ऐसे करके preamble है, तो इसी को देख करके बाकी दूसरे कंट्री ने भी, बाकी जो दूसरे कंट्रीज थे उन लोगों ने भी अपने Constitution के स्टार्टिंग में preamble रखना स्टार्ट किया, इंडिया ने भी। मैं आपको दिखाता हूं। तो अच्छा, ये दिखाने से पहले ये छोटा सा ये है कि जैसे मैंने बताया कि preamble में क्या है, तो preamble में हमारे Indian Constitution का फिलॉसफी है कि हमारा Indian Constitution क्या चाहता है, इंडिया किस तरह की इंडिया बनाना चाहता है, ये बातें वहां लिखी गई है। ठीक है, ये बातें वहां पे लिखी गई है। मैं आपको सबसे पहले दिखाता हूं। ये देखो, ये जो लाइन आप देख रहे हो, ये जो लाइन आप देख रहे हो, ये लाइन मैंने नहीं लिखी है। ये जो लाइन यहाँ पे देख रहे हो, एक एक वर्ड, ये है preamble का पार्ट है, preamble का पार्ट है, एज इट इज कॉपी है, जैसा preamble में लिखा गया है वही यहाँ पर टेक्स्ट है। अब अगर आप इसको रीड करते हो, आपको भले आपको फील हो रहा होगा कि बस एक पेज छोटा सा, ये एक पेज है, इसका क्या ये है, लेकिन इसकी बहुत ज्यादा वैल्यू है, बहुत ही ज्यादा। यहां इस preamble में जो एक एक वर्ड लिखा गया है, आप देख रहे हो, मैंने कुछ वर्ड को मार्क किया है, मैंने कुछ वर्ड को ब्लैक कलर का जो है वो किया हुआ है, यहाँ पे बोल्ड किया हुआ है, रेड कलर किया हुआ है। ये जो यहाँ पे मार्क किया है, ये हर एक वर्ड का बहुत डीप मीनिंग है, बहुत डीप। हम लोग एक एक वर्ड का मीनिंग अभी समझेंगे, ठीक है। तो ये हमारा preamble है, आपको ये याद नहीं करना है, लेकिन जो ये इंपॉर्टेंट वर्ड है ना, sovereign, socialist, secular, democratic, justice, liberty, equality, fraternity, ये सब जो इंपॉर्टेंट वर्ड है, we the people of India, ये सब वर्ड का बहुत डीप मीनिंग है, आपको इसको समझना होगा। एक एक करके इन वर्ड का मीनिंग हम लोग समझते हैं। सबसे पहले आप देखो, we the people of India, ये जो फ्रेज लिखा गया है, इसका मतलब क्या है कि देखो, Constitution जो है वो क्या करता है, ये डिसाइड करता है कि इंडिया में किस तरीके से वर्क होगा, किस तरीके से गवर्नमेंट होगी, है ना। और ये सभी चीज Constitution डिसाइड करता है और सभी लोग इसको मानते हैं। तो हमारा Constitution को सभी कोई एग्री कर रहे हैं, तो Constitution के पास ये पावर कहां से आ रहा है? ये आ रहा है हमारे लोगों से, पीपल ऑफ इंडिया से। तो Constitution के पास जो पावर है, Constitution में जो पावर है, जो ये डिसाइड कर रहा है कि गवर्नमेंट कैसे होगा, स्ट्रक्चर कैसे होगा गवर्नमेंट का, किसका क्या रोल होगा, क्या काम होगा, इसके लिए Constitution के पास जो पावर आ रहा है वो पावर मिलता है Constitution को द पीपल ऑफ इंडिया से।
ना कि किसी बाहर किसी आउटसाइड पावर से। तो ये इसका मतलब है। पावर कहां से मिल रहा है? पीपल से मिल रहा है। नेक्स्ट वर्ड है सोवरेन। सोवरेन वर्ड का मतलब क्या है कि हमारे कंट्री में जो अल्टीमेट डिसीजन लेने का काम होगा, जो सबसे फाइनल डिसीजन लेने का काम होगा, वो कौन करेंगे? वो करेंगे जो है पीपल, लोग करेंगे। कोई बाहर का कोई दूसरा कंट्री या कोई बाहर का कोई एक्सटर्नल पर्सन वो हमें नहीं बताएगा। अमेरिका इंडिया को नहीं बताएगा कि इंडिया को क्या डिसीजन लेना है, कैसे काम करना है। कोई दूसरा कंट्री कोई कुछ नहीं बताएगा। हम लोग एक सोवरेन कंट्री है। सोवरेन बोलने का मतलब क्या है कि हमारे कंट्री के लोग डिसाइड करेंगे कि हमें क्या करना है, कोई बाहर से हमें नहीं बताएगा, ना तो अमेरिका, ना तो रशिया, ना चाइना, ना जापान, कोई नहीं। तो सोवरेन मतलब कोई एक्सटर्नल पावर हमें डिक्टेट नहीं करेगा। नेक्स्ट है सोशलिस्ट। सोशलिस्ट वर्ड का मतलब क्या है कि हमारी सोसाइटी जो है ये ट्राई करेगी कि कैसे हो, इक्वल हो, सोसाइटी में इक्वलिटी आए। गवर्नमेंट क्या करेगी? गवर्नमेंट जो है वो लैंड का ओनरशिप को रेगुलेट करेगी। किसी के पास बहुत सारा लैंड और किसी के पास बहुत कम लैंड, ऐसा नहीं चलेगा। और आप, आप में से काफी सारे लोग देख सकते हो कि बहुत सारे लोगों के पास बहुत सारा लैंड है, बहुत सारे लोगों के पास बहुत कम लैंड है, लेकिन इसको ठीक करने के लिए एक स्टेप लिया गया था, लैंड रिफॉर्म बोलते हैं हम लोग उसको, लैंड रिफॉर्म। आप जब क्लास ट्वेल्व में जाओगे ना तो बहुत प्रॉपरली इसको स्टडी करोगे अगर आप ह्यूमैनिटीज लेते हो तो। तो लैंड रिफॉर्म किया गया। सोशलिस्ट मतलब सोसाइटी कैसी होगी? इक्वलिटी पे बेस्ड होगी। सोसाइटी इक्वलिटी पे बेस्ड होगी और गवर्नमेंट ट्राई करेगी कि लोगों के बीच में जो इनइक्वालिटी है, जो इकोनॉमिक इनइक्वालिटी है, इसको कम किया जाए, खत्म किया जाए। गवर्नमेंट ये ट्राई करेगी और गवर्नमेंट ये करती भी है। हर एक वर्ड का डीप मीनिंग समझते चलो। कहीं पे समझ में नहीं आ रहा है, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम, Facebook, Instagram का लिंक है, जुड़ के मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हो। नेक्स्ट जो वर्ड है वो है सेक्युलर। सेक्युलर वर्ड का मतलब क्या है कि कोई भी सिटीजन इंडिया का वो अपना मन के हिसाब से जो रिलीजन फॉलो करना है वो वो फॉलो कर सकता है। Indian government जो है ये सभी रिलीजन को इक्वली रिस्पेक्ट करेगी। ऐसा नहीं कि किसी एक रिलीजन को ज्यादा फेवर करेगी और किसी दूसरे रिलीजन को कम फेवर करेगी, ऐसा नहीं है। तो सेक्युलर बोलने का मतलब है, हम लोग बोलते हैं बहुत बार कि इंडिया एक सेक्युलर कंट्री है, मतलब इंडिया की जो गवर्नमेंट है ये सभी रिलीजन को इक्वली रिस्पेक्ट करेगी, किसी के अगेंस्ट में किसी के फेवर में कोई काम नहीं करेगी, सब बराबर है, सब रिलीजन इक्वल है। और एज अ सिटीजन आप कोई भी अपना रिलीजन को फॉलो कर सकते हो, उसको प्रैक्टिस कर सकते हो। देन जो वर्ड है वो है डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक वर्ड का मतलब होता है एक ऐसी गवर्नमेंट जहां पे जो रूलर्स जो हो वो रूलर्स को वहां के लोग इलेक्ट करें। एक ऐसी गवर्नमेंट जहां पे जो रूलर्स है उनको इलेक्ट किया जाए और वहां पे रूलर्स अकाउंटेबल हो। अगर कल के डेट में रूलर्स कुछ गलत डिसीजन लेते हैं तो लोग उनसे क्वेश्चन पूछेंगे।
अब गवर्नमेंट को भी कुछ बेसिक रूल्स फॉलो करना होगा, ऐसा नहीं कि Constitution में सब कुछ इंडिया के सिटीजन के लिए है, गवर्नमेंट को भी बहुत सारी रूल्स फॉलो करनी होंगी। इसका मतलब यह है डेमोक्रेटिक। और ये तीन वर्ड है, समझ लो आप। देन रिपब्लिक। रिपब्लिक का मतलब होता है एक ऐसी कंट्री जहां पे जो हेड ऑफ द स्टेट है, जैसे हमारे कंट्री में जो सबसे हेड है कौन है? प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट। तो ये प्रेसिडेंट के बाद जो नेक्स्ट प्रेसिडेंट बनेंगे, क्या वो इनके ही बच्चे, इनके बेटे बेटी ऐसा कुछ बनेंगे, ऐसा जरूरी है? नहीं, कोई भी बन सकता है। मतलब हमारा जो हेड ऑफ द स्टेट है वो इलेक्टेड है, है ना। ऐसा नहीं कि प्रेसिडेंट का बच्चा ही फिर प्रेसिडेंट बनेगा फिर प्रेसिडेंट, ऐसा नहीं होता है, है ना। वो होता है मोनार्की में, राजा हट गया फिर उसके बच्चे राजा बनेंगे, है ना, किंग बनेंगे। लेकिन रिपब्लिक मतलब जो हेड ऑफ द स्टेट है ये इलेक्टेड होता है। उसके बाद जो वर्ड है वो है जस्टिस। जस्टिस वर्ड का मतलब यह है कि किसी भी पीपल के अगेंस्ट में कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा, कोई भेदभाव नहीं होगा। कास्ट के बेसिस पे, रिलीजन के बेसिस पे, जेंडर के बेसिस पे कुछ भी इस तरीके का भेदभाव, डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। गवर्नमेंट सभी के वेलफेयर के लिए काम करेगी, सभी के अच्छे के लिए काम करेगी। किसी पीपल के अगेंस्ट में कोई काम नहीं होगा। गवर्नमेंट किसी पीपल, किसी कम्युनिटी के अगेंस्ट में कोई काम नहीं करेगी। लिबर्टी, किसी भी सिटीजन के ऊपर में अननेसेसरी रेस्ट्रिक्शन नहीं लगाया जाएगा, सभी के पास आजादी है, अननेसेसरी रेस्ट्रिक्शन नहीं लगा जाएगा। आप कुछ भी बोल सकते हो, कुछ भी सोच सकते हो, आप अपने व्यूज को एक्सप्रेस कर सकते हो। ऑफ कोर्स वो हार्मफुल नहीं होने चाहिए। तो आप ये अपना कोई भी एक्शन कर सकते हो, है ना, जो लीगली अलाउड हो उस तरीके के एक्शन कर सकते हो। ये करने की आपको आजादी है। मेरे पास आजादी है, मैं यहाँ पे आपको ऑनलाइन पढ़ा रहा हूं, कोई मुझे इस चीज को लेकर के रोक नहीं सकता, ये मेरी लिबर्टी है। एंड देन लास्ट दो, दो वर्ड है, इसको समझ लेते हैं, दैट इज इक्वालिटी। नाम से पता चल रहा है कि लॉ के नजर में, कानून के नजर में सभी इक्वल होंगे। किसी भी तरीके का जो इनइक्वालिटी जो था, आपको पता है ना, ट्रेडिशनली हमारे सोसाइटी में बहुत ज्यादा इनइक्वालिटी थी, है ना। कुछ सोसाइटी के कुछ ऐसे ग्रुप हो उनको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करना पड़ता था, लेकिन इन सब चीजों को खत्म किया गया, इक्वालिटी लेके आया गया। और ये काम गवर्नमेंट का है कि ये इक्वालिटी जो है सभी को मिले, कहीं किसी का वायलेशन ना हो। और फाइनली जो लास्ट वर्ड है वो है फ्रेटर्निटी। फ्रेटर्निटी का मतलब क्या है कि हमारे कंट्री में जो रहने वाले जो लोग हैं, चाहे जो भी रिलीजन हो, रेस हो, लैंग्वेज हो, जो भी हो, we are like a family, है ना। हम लोग कैसे हैं? लाइक अ फैमिली। हम में से कोई भी एक दूसरे को एज अ इंफीरियर नहीं देखेगा, अपने से नीचा नहीं देखेगा। हम लोग एक फैमिली, फैमिली में सब बराबर होते हैं ना, सब मिलजुल के रहते हैं, वैसे ही हमारी कंट्री जो है वैसे ही रहेगी, फ्रेटर्निटी।
तो ये सब हमारे कुछ वर्ड थे जो कि हमारे Constitution में है, और इन सब वर्ड को अगर आप स्टडी करोगे तो आपको समझ में आएगा हमारा Constitution का फिलोसफी क्या है। नाउ अब लास्ट जो टॉपिक है हम लोग ये देख लेते हैं, Institutional design. आपने बुक, आपके बुक में ये टॉपिक दिया गया है। देखो, क्या Constitution सिर्फ वैल्यूज के बारे में है? सिर्फ वैल्यूज, फिलोसफी यही बता रहा है बस? ऐसा नहीं है। हमारा Constitution क्या करता है, जो वैल्यूज, जो फिलोसफी जो अभी हमने देखा, अलग-अलग आइडियाज जो हमने अभी देखे, उनको इंप्लीमेंट करने का ट्राई करता है कहां? इंस्टीट्यूशंस में। कौन से institutions? High court, supreme court, legislature, executive, judiciary, मतलब जो भी इंस्टीट्यूशंस है, जो भी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशंस है, ये इंस्टीट्यूशंस जब वर्क करेगी तो Constitution के फिलोसफी को ध्यान में रखते हुए करेगी। ये सब बातें Constitution में लिखा गया है। तो हमारे Constitution में जो अलग-अलग Constitution में हम लोग, हमारे Constitution में जो अलग-अलग इंस्टीट्यूशन का जिक्र मिलता है, अलग-अलग इंस्टीट्यूशन मतलब जैसे मैंने बताया ना, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, जुडिशरी, एग्जीक्यूटिव है, इलेक्शन कमीशन है, ठीक है। तो ये जो भी इंस्टीट्यूशंस है, इनका वर्क करने का तरीका Constitution डिसाइड करता है कि कैसे किसको क्या काम करना है, कितने साल बाद इलेक्शन होगा, कौन ऑफिसर कितने साल तक काम करेगा, रिटायरमेंट का एज क्या होगा, प्रेसिडेंट को कैसे चुनेंगे, प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन कैसे होगा, ये सभी बातें Constitution में लिखी गई है। और इन सभी बातों को मेंशन करते हुए इन फिलोसफी एंड वैल्यूज का ख्याल रखा जाता है और ये लिखा हुआ है। एक बात है, हमारा Constitution स्टैटिक नहीं है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि हमारा Constitution में जो लिख दिया गया है बस वो लिख दिया, अब वो चेंज हो ही नहीं सकता, ऐसा कोई बात नहीं है। अगर नेसेसरी हो तो हमारे Constitution में जो भी रिक्वायर्ड हो वो चेंजेस किए जा सकते हैं। हमारा Constitution में लिखा है कि 18 साल के एज में वोटिंग का राइट मिलेगा। कल के डेट में गवर्नमेंट फील करती है कि नहीं 16 साल के एज में ही कर देना चाहिए, तो क्या हो सकता है? आंसर इज यस, हो सकता है। मतलब क्या है कि हमारे Constitution को एकदम रिजिड नहीं बनाया, एकदम स्टैटिक नहीं बनाया, बहुत लंबी सी डिटेल डॉक्यूमेंट है ये। क्योंकि देखो, Constitution बनाने वालों को पता था कि टाइम के साथ लोगों का जो डिमांड है, सोसाइटी जो है, ये चेंज होता है, और उस चेंज के साथ Constitution को भी अपने आप को मिला करके रखना पड़ेगा। आज के टाइम में 100 साल पुराना Constitution चलाने का ट्राई करेंगे तो प्रॉब्लम आएगा। तो इंपॉर्टेंट ये है कि उस 100 साल पुराने Constitution को आज के टाइम के हिसाब से थोड़ा बहुत उसमें मॉडिफाई किया जाए, पूरा नहीं, पूरा खत्म ना किया जाए, उसको थोड़ा बहुत मॉडिफाई किया जाए ताकि आज के प्रेजेंट डे के लोग उस Constitution को सही तरीके से यूज कर सकें। और ऐसा ही होता है। हमारे constitution makers ने ऐसे प्रोविजंस ऐड किए हैं जिससे टाइम टू टाइम हम लोग अपने Constitution में चेंजेस करते हैं। और ये जो चेंजेस करते हैं ना, इन चेंजेस करने को क्या बोलते हैं? Constitutional amendment.
Constitution में जो चेंजेस किए जाते हैं इनको बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स। अमेंडमेंट मतलब चेंज करना Constitution में। तो कल के डेट में अगर कोई Constitution में कोई चीज चेंज करने का रिक्वायरमेंट फील होता है तो क्या कर सकते हैं क्या? आंसर इज यस, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन अगेन चेंज करते समय हमें ध्यान रखना होगा जो Constitution का जो बेसिक वैल्यू है, जो Constitution की जो फिलॉसफी जो है, चेंज करते समय हम लोग इस फिलॉसफी को, इस वैल्यू को वायलेट नहीं कर सकते हैं। आप Constitution को जैसे हम लोग क्या, हम जैसे एग्जांपल आप देख लो, मान लो 18 एज है वोट करने का, कल के डेट में 16 कर सकते हैं क्या इसको? तो हाँ कर सकते हैं, 16 कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि आज के आज के डेट में 16 साल के एज आते आते तक बहुत सारा, आ, बहुत सारे लोग मैच्योरिटी आ जाती है, लोग इंटरनेट का जमाना है, लोग ज्यादा कुछ देखते हैं, लोग सी, सीख, सीखते हैं, लोग ज्यादा स्मार्ट हो गए हैं। तो हो सकता है बहुत सारे कंट्री में ये एज है वोटिंग का 16, तो हो सकता है हमारे कंट्री में भी 16 कर दे। लेकिन क्या ऐसा कर सकते हैं कि हमारे Constitution में किसी एक रिलीजन के बारे में ये बोल दे कि आज के बाद में ये रिलीजन वालों के पास वोटिंग का राइट नहीं होगा? ऐसा बोल सकते हैं क्या? नहीं कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तब तो ये जो इक्वालिटी का जो वैल्यू है, जो हमारा Constitution का फिलोसफी है, क्या इक्वालिटी, सब इक्वल है, वो तो वायलेट हो रहा है ना, तो ये नहीं कर सकते हैं। मतलब चेंज कर सकते हैं लेकिन उसमें भी लिमिटेशन है। हमारे, हमारे Constitution का वैल्यू एंड फिलोसफी को वायलेट नहीं कर सकते हैं चेंज करने का टाइम। हमारा Constitution को अगर आप देखोगे ना, अगर रीड करोगे तो आप जब फर्स्ट टाइम रीड करोगे ना तो आपको मे बी बहुत कुछ समझ में ना आए। अगर आप कोई लॉयर नहीं हो, कोई एडवोकेट वगैरह आप नहीं हो, आपने लॉ नहीं पढ़ी है, तो फर्स्ट टाइम जब आप रीड करोगे तो हो सकता है आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम हो, क्योंकि जो लैंग्वेज है बहुत ही लीगल लैंग्वेज है। Constitution में जो भी कुछ लिखा गया है उसका हर एक वर्ड का बहुत मतलब है, किसी भी वर्ड को नॉर्मली इग्नोर नहीं कर सकते हैं, तो बहुत ही लीगल लैंग्वेज है। लेकिन फिर भी अगर आप Constitution को आप रीड करो तो आपको बेसिक जो हमारा इंस्टीट्यूशन कैसे काम करता है, आपको ये आइडिया आराम से मिल जाएगा, आपको आराम से मिल जाएगा। किसी भी दूसरे Constitution की तरह इंडिया के Constitution में भी ये बात ही लिखी गई है कि किस तरीके से लो, जो जो रूलर्स है उनका इलेक्शंस होगा, किस तरीके से वो काम करेंगे, कैसे डिसीजन लेंगे, उनके क्या लिमिटेशन है, रूलर्स के क्या लिमिटेशन है, लोगों की क्या, सिटीजन्स के क्या राइट्स है, ये सब कुछ बातें जो है हमारे Constitution में लिखी गई है, वहां पे प्रेजेंट है। तो ये रहा हमारा इस वीडियो में हमने इस जो lecture जो हमने जो देखा आपके civics से हमने जो ये lecture देखा constitutional design का, ये lecture यहाँ एंड होता है। वीडियो पसंद आया हो तो बिल्कुल लाइक कमेंट एंड शेयर करें। कोई भी डाउट इंक्वायरी हो तो बिल्कुल मुझसे जुड़ के क्वेश्चन अपने पूछ सकते हो। Thank you.